हेलो फ्रेंड्स, आज के इस क्लास में बिहार सचिवालय के लिए आस पब्लिकेशन की ओर से SK jHa sir के द्वारा जो प्रैक्टिस सेट आया है, सेट नंबर 11 देखने वाले हैं। इससे पहले आप लोगों को practice set number one to ten का क्लास दिया गया था। जिन लोगों ने अभी तक नहीं देखा है, प्ले लिस्ट आकर आप चेक कर लीजिएगा। जैसा कि आपको पता होगा, सचिवालय का डेट अब कंफर्म हो चुका है। सामने आपका एग्जामिनेशन है। कुछ प्रैक्टिस सेट था जो कि कंप्लीट नहीं हुआ था, जल्द से जल्द उसे भी कंप्लीट कर लेंगे। आज के इस क्लास में प्रैक्टिस सेट नंबर आप 11 को देखिए। काफ़ी अच्छा खासा क्वेश्चन दिया हुआ है आपके इस बुक में, आपको ध्यान से देखना है। अगर आपको ज़्यादा डिस्कशन चाहिए होगा, काफ़ी सारा प्रैक्टिस सेट है, उसे आप देखिएगा। एनसीईआरटी का संपूर्ण निचोड़ जो है करवा दिया गया है आप लोगों को, टेस्ट के साथ है वो भी अवेलेबल, आप प्लेलिस्ट आकर चेक कर लीजिएगा। आइए आज के इस क्वेश्चन का फर्स्ट नंबर को देखिए। किस नेता की पुण्यतिथि पर न्यू इंडिया पुस्तक का विमोचन किया गया? ऑप्शन सी आपका राइट आंसर अरुण जेटली के। नंबर सेकेंड है, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला ताप्ती तथा इस नदी के बीच में स्थित है। बताइए किसके बीच में है? ऑप्शन ए सतपुड़ा अगर पूछेगा तो ताप्ती और नर्मदा के बीच में है। भारत की पहली हाइड्रोजन फ्यूल सेल बस का अनावरण किस शहर में किया गया है? Option number D right answer Pune में। तलचर कोयले की खानें यहाँ पर है, कहाँ पे? ऑप्शन सी ओडिशा में है तलचर की खान। यह राज्य नमक का उत्पादक नहीं करता है। इन सब में से कौन है? तो ऑप्शन देखने के साथ आप समझ गए होंगे, बिहार के द्वारा बिल्कुल नहीं किया जाता है। नालंदा अंतर्राष्ट्रीय विश्वविद्यालय की पहला जो कुलपति है वो किसे नियुक्त किया गया था नालंदा विश्वविद्यालय का? Option number A A P J Abdul Kalam को ध्यान रखिएगा। भारत के पहले स्वदेश निर्मित विमानवाहक पोत जो है उसका नाम बताइए। I N S Vikrant, option A right answer. Dahi Handi को किस राज्य में आधिकारिक खेल के रूप में मान्यता दी गई है? Option number D right answer Maharashtra में। यह बुकर पुरस्कार विजेता रही हैं, किसके द्वारा जीता गया है? Arundhati Roy, option number B आपका राइट आंसर। 1997 में इनको बुकर प्राइज, जो बुकर प्राइज था ये मिल चुका है। भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड कॉर्निया किस शहर में विकसित किया गया? Hyderabad, option B right answer. McMahon रेखा भारत तथा इस देश के बीच की सीमा रेखा है। ऑप्शन नंबर डी भारत और चीन के बीच की रेखा को मैकमोहन रेखा कहा जाता है। किन्हें भारत रत्न से सम्मानित नहीं किया जा चुका है? इन सब में से लता मंगेशकर को मिल चुका है, सचिन तेंदुलकर को मिल चुका है, वाजपेयी को मिल चुका है, जगमोहन डालमिया को नहीं मिला है। अटल बिहारी को ध्यान होगा 2015 में मिला था। लता मंगेशकर को 3 बार मिल चुका है, 72 में, 75 में और 1990 में।
तीन बार राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया, इसे आप ध्यान रखिएगा। और जो जगमोहन डालमिया हैं इनको भारत रत्न नहीं मिला है, इसे आप जरूर ध्यान रख लीजिएगा। पंडित नेहरू इस समय तक प्रधानमंत्री थे, कब से कब तक? उन्नीस सौ चौंसठ तक रहे थे, तो ऑप्शन आपको यहाँ पे भी बता देना होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। भारत का राष्ट्रीय पुष्प है कौन सा? ऑप्शन आपका सी हो जाएगा, कमल है। भारत के राष्ट्रीय कैलेंडर का यह मास प्रथम होता है, कौन सा? ऑप्शन नंबर डी चैत्र होता है। एक मानचित्र में समान दाब समान दाब वाली रेखाएं क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर सी आइसोबार कहलाती है। यह दिवस इक्विनोक्स कहलाता है, तो ऑप्शन नंबर आपका सी हो जाएगा, 21 मार्च को इक्विनोक्स इक्विनोक्स कहा जाता है, जिसमें दिन और रात बराबर होता है। यह राजनीतिक विमान दुर्घटना से मारे गए थे। राजनीतिक विमान मतलब ऑप्शन जो आपका है ना डी आपका हो जाएगा, संजय गांधी हो जाएगा। संजय गांधी इंदिरा गांधी के छोटे पुत्र थे, ध्यान रखेंगे। विमान दुर्घटना में संजय गांधी की मृत्यु 1980 में हो गई थी। बताइए, यह राजनीतिक कभी दूरसंचार विभाग का कार्यवाहक मंत्री नहीं रहा, उसका नाम है ऑप्शन सी नारायण साहब, नारायणन साहब नहीं रहे थे। दूरसंचार विभाग का मुख्यालय नई दिल्ली में और स्थापना पूछ लेगा तो 1985 में आपको बताना होता है। पुलेला गोपीचंद किस खेल से संबंधित हैं? Option A right answer badminton से। यह प्रसिद्ध स्थल बिहार में स्थित है, ऑप्शन नंबर बी। अशोक स्तंभ अगर पूछेगा आपको, देखिए प्रसिद्ध जो अशोक स्तंभ है ये बिहार में है, वैशाली के पास में है, इसे आप ध्यान रखिएगा। पृथक पंचायती राज राज मंत्रालय का गठन कब हुआ था? वर्ष 2004 में, ऑप्शन डी आपको ध्यान रखना है। जनजाति संथाल इन राज्य में नहीं रहती है, किसमें? तो झारखंड, पश्चिम बंगाल, गुजरात में रहती है, असम में नहीं रहती है, ध्यान रखिएगा। भारत में विशालतम समुद्र तट यहाँ पर है, कहाँ पर? तो ऑप्शन नंबर आपको बता देना है सी, तमिलनाडु। भारत का विशालतम समुद्र तट पूछेगा तो आपको तमिलनाडु में बताना है। मरीना बीच दक्षिण भारत का चेन्नई महासागर में एक बीच है, काफ़ी फेमस है। झारखंड के उत्तर में स्थित राज्य का नाम बता दीजिए। बिहार, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर। झारखंड की जो सीमा है ना, पाँच राज्य से गुजरती है और कर्क रेखा पूछेगा आठ राज्यों से गुजरती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सबसे अंदर भूमि द्वारा घिरा पत्तन है कौन सा? Visakhapatnam, option D right answer. केंद्रीय मंत्रालय ने स्माइल 75 पहल की शुरुआत की है, किसने किया है? तो 27 का ऑप्शन नंबर आप यहाँ पे डी, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा किया गया है। स्कूल स्वच्छता शिक्षा कार्यक्रम किस राज्य में शुरू की गई एक पहल है?
Option number B Uttar Pradesh की। उस राज्य का वर्तमान नाम क्या है जहां नालंदा नाम का प्राचीन शैक्षिक स्थल था? Option A right answer Bihar में था। था क्या है अभी? किस लेखक ने जासूसी पात्र पोइरेट पोइरोट की रचना की है? तो ऑप्शन बी आपका क्रिस्टी के द्वारा किया गया है। किस लेखक ने प्रसिद्ध चरित्र है जीव्स की रचना की है? ऑप्शन नंबर बी वुडहाउस ने। केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? थर्टी टू का right answer option C tick करिएगा, जम्मू और कश्मीर। रबी की फसल की कटाई का मौसम इनमें से होता है। Option A right answer March में। लास्ट वाला जो क्लास था ज्योग्राफी वगैरह उसमें भी आपको बताया गया था इसके बारे में। इंडियन इकोनॉमी में भी आपको सवाल बताया जा चुका है। झारखंड में स्थित इस्पात संयंत्र है। Option A I I S C O आपको राइट आंसर बता देना हो। नहीं, एक मिनट माफ़ कीजिएगा, झारखंड में स्थित पूछा, झारखंड में जो टिस्को है, ऑप्शन भी ध्यान रखिएगा। झारखंड में पूछेगा तो कौन सा है, टिस्को आपको बताना होता है। देखिए झारखंड में कि ना जमशेदपुर में जो कारखाना है ना, उसकी स्थापना 1907 में जमशेद जी टाटा के द्वारा किया गया था। दुनिया दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इस्पात की यह कंपनी है। इस कंपनी का मुख्यालय पूछेगा तो मुंबई बता दीजिएगा। झारखंड के बारे में पूछेगा तो झारखंड स्वर्ण रेखा नदी के किनारे में बसा हुआ है। नरोरा नाभिकीय केंद्र कहाँ पर स्थित है? ऑप्शन नंबर सी आपका हो जाएगा। नरोरा कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश में। नदियों द्वारा मिट्टियों का जमाव कहलाता है क्या? थर्टी सिक्स का option number A right answer alluvium कहलाता है, या फिर आप इसे जलोढ़ मृदा के नाम से जानते हो। नगर कोझिकोड कहलाता था कालीकट। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। चीन की संसद क्या कहलाती है? थर्टी एट का ऑप्शन नंबर सी राष्ट्रीय जन कांग्रेस कहलाती है। इस वर्ष प्रथम व्यक्ति अंतरिक्ष में गया था। Option C right answer 1961 में 12 अप्रैल को सबसे पहला मानव ने अंतरिक्ष की सफल उड़ान भरी थी। ध्यान रखिएगा 12 अप्रैल उन्नीस सौ इकसठ को। इस राष्ट्र का राष्ट्रीय प्रतीक सिंह नहीं है, किसका नहीं है बताइए? बेल्जियम, नीदरलैंड, नॉर्वे, इन सब का है। देखिए बेल्जियम, नॉर्वे, नीदरलैंड पूछेगा या तो सिंह शेर जो है ये आपको बताना है। बट पाकिस्तान अलग हो जाता है क्योंकि चांद, तारा या फिर कहिए चमेली का फूल यहाँ का राष्ट्रीय चिन्ह आप कह सकते हो है। तो ऑप्शन ए आपको टिक करना है। इस पुस्तक के आधारित ट्यूब वीडियो बहुत लोकप्रिय था। ऑप्शन नंबर डी आपका right answer. The last lecture जो है ना, द लास्ट लेक्चर पुस्तक ये रेडी पॉस के द्वारा लिखा गया है और ये 2008 की जो न्यूयॉर्क टाइम्स है ना, इसकी सबसे अधिक बिकने वाली यह पुस्तक है, इसे भी ध्यान रखेंगे।
निम्न व्यक्ति के समाधि स्थल को Vijay Ghat, option number C Lal Bahadur Shastri के समाधि स्थल को विजय घाट कहते हैं। केंद्र सरकार ने किस राज्य के अगस्त्यमलाई क्षेत्र को राज्य के पांचवें हाथी रिजर्व के रूप में नामित किया है? Option D right answer Tamil Nadu के। ईएमआई जो कि कर्ज के पुनर्भुगतान से संबंधित है, में ई का बताइए क्या मतलब होता है? तो ईएमआई का मतलब होता है इक्विटेड मंथली इंस्टॉलमेंट, मतलब समान मासिक किस्त होता है। ई का मतलब हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी, इक्वेटेड होता है। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो का उद्घाटन किस शहर में किया जाएगा? Kolkata, option B right answer. Bharat में श्वेत क्रांति के पिता कौन कहे जाते हैं? वर्गीज कुरियन, ऑप्शन सी आपका राइट आंसर है। अमेरिकी विशेष सेना जिसे ओसामा बिन लादेन को मारा, क्या कहलाती है? ऑप्शन नंबर सी सील कहलाती है, ध्यान रखिएगा। किसने द लास्ट सफ़र को चित्रित किया? Option A right answer Leonardo da Vinci Vinci के द्वारा ये किया गया है। यह एक पेंटिंग है, ध्यान रखिएगा। प्रथम बार जो जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष चुने गए थे, किस वर्ष में चुने गए थे? वर्ष उन्नीस सौ उनतीस में पहली बार जवाहरलाल नेहरू चुने गए थे। भारत में प्रथम महिला मुख्यमंत्री का नाम बताइए। सुचेता कृपलानी, ऑप्शन बी आपका राइट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ तिरसठ में बनी थी, सड़सठ, उन्नीस सौ सड़सठ तक के लिए। भारत में पहली बोलती फिल्म थी कौन सी? Option C right answer Alam Ara. सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार प्राप्त करने वाली पहली फिल्म का नाम ऑप्शन नंबर बी श्यामची आई बताना है। देखिए, सर्वश्रेष्ठ फीचर फिल्म का राष्ट्रीय पुरस्कार जो है ना, सबसे मतलब पहली बार अगर पूछेगा श्यामची को मिला था। उस प्रथम ग्रह का नाम क्या है जिसके बारे में खोज ने बताया कि वहाँ दो बार सूर्योदय होता है? उस प्रथम ग्रह का नाम बताना है तो option number D Kepler sixteen B आपको बताना है। एकमात्र ग्रह है जिसने कि बा, जिसके बारे में बताया गया है कि वहाँ पर दो बार सूर्योदय होता है। ब्रिटिश शासन के विरुद्ध कांग्रेस ने किस वर्ष असहयोग आंदोलन प्रारंभ किया? ऑप्शन ए राइट आंसर पंद्रह सौ उन्नीस सौ बीस में किया गया था। बताइए, इस व्यक्ति ने लोकसभा चुनाव में सबसे ज़्यादा वोटों से जीतने का विश्व रिकॉर्ड कायम किया है। नाम है उसका ऑप्शन ए रामविलास पासवान, आपको बता देना है।
किसे फ्रंट फ्रंटियर गांधी कहा जाता है? Option number B Khan Abdul Ghaffar Khan साहब को फ्रंटियर गांधी के नाम से आप जानते हो। बताइए वाक्यांश जस्ट डू इट किस कंपनी से संबंधित हैं? ऑप्शन नंबर डी नाइक से। N S A I D दर्द निवारकों की एक श्रृंखला में आई इसके लिए आता है। आई का मतलब यहाँ पे बताना होता है क्या है, तो इसका मतलब होता है जैसे नन स्टेरॉयड स्टेरॉयडल करके होता है, एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग होता है। तो आई का मतलब यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी इन्फ्लेमेटरी आपको बताना होता है। ओमेगा थ्री इसका एक वर्ग है, किसका? ऑप्शन ए वसीय अम्ल का ये एक वर्ग है, आपको बताना है। दिल्ली से कोलकाता को जोड़ने वाले राष्ट्रीय मार्ग का क्रमांक बताइएगा। ऑप्शन नंबर बी राष्ट्रीय राजमार्ग टू जो है ना दिल्ली को कोलकाता से जोड़ता है। यहाँ पे साइंस का क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोजन के समस्थानिकों की संख्या है ऑप्शन नंबर बी तीन हो जाएगा। प्रोटियम, ड्यूटेरियम और ट्राइटियम आपको बता देना है। पिच ब्लेड इसका एक अयस्क है, ऑप्शन नंबर ए यूरेनियम का। मिश्र धातु एल्युमिनियम ब्रॉन्ज में उच्चतम अनुपात में अवस्थित तत्व है, option number C right answer तांबा। यह प्रकंद का एक उदाहरण है, ऑप्शन नंबर सी अदरक हो जाएगा। सबसे जोर से बोल सकने वाला जंतु है नीला व्हेल, ऑप्शन बी। प्रकाश संश्लेषण तथा श्वसन का सामान्य उत्पाद है, option number D right answer जल हो जाएगा। यह अंतःस्रावी ग्रंथि का एक उदाहरण है, option C right answer thyroid हो जाएगा। कौन सा अंग पित्त का स्रावन करता है? Option number A right answer हो जाएगा, पित्त का स्रावन कहिए स्राव कहिए यकृत करता है। बट अगर पूछता है पित्त का भंडारण तो पित्ताशय में होता है। रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के विकास के पश्चात ही यह तकनीक संभव हुई। ऑप्शन नंबर डी टीकाकरण के बाद आपको ध्यान रखना है। डीएनए की खोज पूछता है तो 1869 में फ्रेडरिक मीशर के द्वारा किया गया था। निम्न का कारण विषाणु है, किसका कारण विषाणु? ऑप्शन सी रैबीज आपको बता देना है। रैबीज विषाणु के ही कारण होता है। निम्न में कौन परमाणु संरचना के सिद्धांत से प्रतिपादित नहीं था? Option number D Curie. देखिए परमाणु संरचना का सिद्धांत 1803 में ना जॉन डाल्टन डाल्टन के द्वारा दिया गया था।
केंद्रक के बारे में पूछेगा, केंद्रक की खोज किसने किया था, तो आप क्या बताएंगे? Robert Brown. Marie Curie के बारे में पूछेगा, रेडियम की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 72 है, इस धातु के यौगिक कुछ शीशे तथा साबुन दोनों के घटक हैं। किस धातु के यौगिक? तो potassium, option B right answer. इस तत्व का परमाणु भार मानक के रूप में लिया जाता है। Option A right answer, carbon का। कार्बन का परमाणु भार मानक के रूप में लिया जाता है। हीरा के बारे में पूछेगा तो कार्बन का एक अपरूप है, ध्यान रखिएगा। अकार्बनिक यौगिकों से संश्लेषित प्रथम कार्बनिक यौगिक था कौन सा? Option number C right answer, urea था। वुड्ज अभिक्रिया इसे प्राप्त करने हेतु प्रयुक्त होती है। Option A right answer, alkane. सिरके का पीएच मान लगभग, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा राइट आंसर, 3 होता है। ग्लिसरॉल में प्राथमिक अल्कोहल, अल्कोहलिक समूह का जो संख्या है कितना है? ऑप्शन नंबर सी आपको बताना है 2। ग्लिसरॉ-, ग्लिसरॉल में प्राथमिक अल्कोहलिक समूहों की संख्या 2 होती है, ध्यान रखिएगा। प्रकाश संश्लेषण का प्राथमिक उत्पाद है, ऑप्शन आपको बी बता देना होता है, ग्लूकोज होता है। उसके बाद है कि निम्न में से कौन अन्य तीनों का, तीनों को समाहित करता है? आपको ऑप्शन नंबर ए बताना होता है, परितंत्र। पूछेगा तो देखिए यहाँ पे समझिए, कम्युनिटी, आबादी, जाति, आबादी जो है जाति, तीनों परितंत्र में समाहित रहते हैं। लास्ट क्वेश्चन कह रहा है कि मशरूम है, क्या है मशरूम? अगर आपको इसका राइट आंसर पता हो 80 लिख करके आप कमेंट करेंगे। मशरूम इन सब में से क्या है। नेक्स्ट वाला जो पार्ट इसका आएगा नंबर 12, उसमें आपको इसका जवाब बता दिया जाएगा। आशा करता हूं कि आपको क्लास आज का अच्छा लगा होगा। नेक्स्ट वाले पार्ट में जल्द ही मिलेंगे प्रैक्टिस सेट नंबर 12 के साथ। क्लास कैसा लगा कमेंट करके आप बताएंगे। मिलते हैं जल्द ही।